जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सारे साथियों का Gen Z Learning guru ji platform में। तो मैं आपके लिए लुसेंट के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को चुन कर लाए हैं आज की क्लास में। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, इसमें बहुत तरह के प्रश्नों को आज हम लोग देखेंगे। तो आप लोग इस चैनल पर विजिट किए हैं तो प्लीज आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो जो हम लोग का मेन जो पहला टॉपिक है, ये देख सकते हैं कि कृष्णदेव राय के दरबार में रहने वाले विद्वान अष्टदिग्गज, उनके जो कौन-कौन से विद्वान रहते हैं, आज हम लोग उसको ट्रिक से याद करेंगे। पीते आयला का धुन अमर, पीते आयला का धुन अमर, और इसका ट्रिक का विश्लेषण हम लोग देखते हैं कैसे इसका ट्रिक है। और इस जो कृष्णदेव राय हैं इनके दरबार में कौन-कौन से विद्वान रहते हैं। अष्टदिग्गज का मतलब आठ गो विद्वान हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, पी से यहाँ पे दिया है पिनगली सुरन, ये भी विद्वान का नाम है। ते से दिया है यहाँ पे तेनाली रमन, अयला अयल राजू रमाभद्र दुद्रू। का का दो यहाँ पे दिया गया है साइलेंट, का को साइलेंट रखा गया है। धु से धुर, धुरजती, न से नंदी थिमना, अ से अलसनी पेदना और म से दिया है मध्यगरी मलना। और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं मध्यगरी मलना। और र से दिया है रामा राजा भूषण, भूषण उड्डू। तो ये जितने सारे कवि हैं ये कृष्णदेव राय के दरबार में रहने वाले कवि हैं, अष्टदिग्गज कवि कहे जाते हैं। तो आप लोग जरूर इसे याद कर लीजिएगा। पिंगली सुनन, तेनाली रमन, अयल राजू, रमा भद्रू, धुर्जती, नंदी थिमना, अलसनी पेदना, मध्यगरी मलना और रामाराज भूषण उड्डू, ये सारे जो थे ये महत्वपूर्ण कवि थे। यहां से प्रश्न बनते हैं। आगे आते हैं हम लोग, देख लीजिए आगे जो है कि प्रतियोगी प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित टॉप महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरी <coughs> बहुत अच्छा है। <coughs> तो देख सकते हैं यहाँ पे पहला जो हम लोग का पॉइंट चालू हो रहा है कि ब्रह्मा समाज की स्थापना कब हुई थी। तो यहाँ पे हम लोग उत्तर भी बताते चलेंगे आप सभी साथियों को, और इस तरह के प्रश्नों को आप जल्दी से जल्दी अपने माइंड में सेव कर सकते हैं, मस्तिष्क में डाल सकते हैं। तो ब्रह्मा समाज की स्थापना कब हुई थी? तो 1828 में हुई थी। इसके बाद अगला जो पॉइंट है कि ब्रह्मा समाज की स्थापना किसके द्वारा और कहाँ की गई थी? तो कलकत्ता में की गई थी। राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्मा समाज की स्थापना की गई थी और कलकत्ता शहर में की गई थी। आगे जो यहाँ पे पॉइंट कर है कि आधुनिक भारत में हिंदू धर्म के सुधार का पहला आंदोलन कौन सा था? तो वह जो था ब्रह्मा समाज था। आधुनिक भारत में हिंदी धर्म के सुधार का जो पहला आंदोलन कौन था, था कौन सा था? तो ब्रह्मा समाज था। अगला देखिए टॉपिक, अगला जो टॉपिक यहाँ पे करा है कि ब्रह्मा समाज का विरोधी संगठन कौन सा था जिसने सती प्रथा एवं अन्य सुधारों का विरोध किया था? तो वह था धर्म सभा। वह कौन सा था? धर्म सभा। ब्रह्मा समाज का विरोधी संगठन कौन सा था जिसने सती प्रथा एवं अन्य सुधारों का विरोध किया था? वह था धर्म सभा। आगे देखिए धर्म सभा से ही है रिलेटेड कि धर्म सभा के संस्थापक कौन थे। ये जैसे यहाँ पे धर्म सभा आया तो अब माइंड में प्रश्न उठ रहा होगा कि इसके संस्थापक कौन थे। तो यहाँ इसके जो संस्थापक थे राधाकांत देव थे। इसके संस्थापक कौन थे? तो राधाकांत देव थे। <coughs> आगे जो है कि सती प्रथा का अंत कब हुआ था? सती प्रथा का अंत कब हुआ था? तो अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत हुआ था। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किसने रहा, किसका रहा? तो यहाँ पे राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय जी का जो प्रयास जो है बहुत अथक रहा। इन्होंने सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किए थे। आगे देखिए अगला जो पॉइंट है कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? तो 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना हुई थी और यह कहाँ पे हुई थी स्थापना? तो मुंबई शहर में हुई थी। आगे देखिए प्रश्न अगला, आर्य समाज, अगला जो पॉइंट है कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा यहाँ पे आर्य समाज की स्थापना की गया था। अगला जो पॉइंट है कि आर्य समाज किसके विरुद्ध है? तो आर्य जो, आर्य जो समाज है यह धार्मिक अनुष्ठान एवं मूर्ति पूजा के विरुद्ध माना जाता है। धार्मिक अनुष्ठान एवं मूर्ति पूजा के विरुद्ध माना जाता है। अगला जो पॉइंट है कि 19वीं सदी में भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे माना जाता है? 19वीं सदी, अब देखिए यहाँ पे सदी पूछा गया है कि 19वीं सदी में भारतीय पुनर्जागरण का पिता किससे माना जाता है? तो आप लोग को जरूर याद करना होगा, राजा राम मोहन राय को 19वीं सदी में भारतीय पुनर्जागरण का पिता माना जाता है। आगे देखते हैं अगला जो पॉइंट का है कि राजा राम मोहन राय का जन्म कहाँ हुआ था? तो राधानगर जिला वर्धमान। राजा राम मोहन राय का जन्म राधानगर में हुआ था और जिला कौन था, था? जिला कौन सा था? तो जिला वर्धमान था। जिला कौन था? वर्धमान जिला था। अगला जो प्रश्न, अगला जो टॉपिक है कि स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर था। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर था। अगला जो प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि राजा राम मोहन राय के इंग्लैंड जाने के बाद ब्रह्मा समाज की बागडोर किसने संभाली थी? राजा राम मोहन राय के इंग्लैंड जाने के बाद ब्रह्मा समाज की बागडोर किसने संभाली थी? तो रामचंद्र विद्या वागीश। रामचंद्र विद्या वागीश जो है, इन्होंने राजा राम मोहन राय जब इंग्लैंड चले गए थे तो इन्होंने ब्रह्मा समाज की बागडोर संभाली थी। अगला जो प्रश्न है कि किसके प्रयासों से ब्रह्मा समाज की जड़ें उत्तर प्रदेश, पंजाब एवं मद्रास में फैली? तो वे कौन थे? तो किसके प्रयास से? तो केशव चंद्र के प्रयास से ब्रह्मा समाज की जो जड़ थी वह उत्तर प्रदेश, पंजाब और मद्रास तक फैली। अगला जो प्रश्न है कि 1815 ईस्वी में कलकत्ता में किसने आत्मीय सभा, देखिए यहाँ पे कुछ बहुत अच्छी बातें लिखा गया है, आत्मीय सभा की स्थापना की। तो राजा राम मोहन राय जी का ही नाम आप लोग को याद करना होगा कि सन कितना दिया गया है, 1815 ईस्वी में कलकत्ता में किसने आत्मीय सभा की स्थापना की, तो ऑप्शन चार रहेगा। आप उसमें से राजा राम मोहन राय जी को जरूर याद कर लीजिएगा। चाहे इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि कलकत्ता में राजा राम मोहन राय जी के द्वारा आत्मीय सभा की स्थापना कब किया गया था, तो 1815 ईस्वी में। आगे देखते हैं प्रश्न को। अगला जो टॉपिक का है कि राजा राम मोहन राय एवं डेविड हेयर किस संस्था से जुड़े थे? डेविड हेयर किस संस्था से जुड़े थे? तो हिंदू कॉलेज से जुड़े थे। अगला जो पॉइंट है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो कब कहते हैं कि कहाँ हुई थी, कब हुई थी, तो 1875 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। और कौन से शहर, शहर में? तो न्यू न्यू यॉर्क जो शहर है यहाँ पे थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना हुई थी। ओके, न्यूयॉर्क शहर में 1875 ईस्वी में। अगला जो है कि थियोसोफिकल सोफिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में कब और कहाँ हुई थी? तो अब देखिए यहाँ पे जो था कि न्यूयॉर्क शहर में हुआ था, 1875 में हुआ था। अब भारत की बात आया है कि भारत में कब हुआ था इसकी स्थापना, तो 1882 ईस्वी में इसकी स्थापना हुआ था अडायर जो मद्रास में है, यहाँ पे इसकी स्थापना हुआ था मद्रास शहर में 1882 ईस्वी में। आप लोग इसे जरूर याद कीजिएगा।
आगे देखिए अगला जो पॉइंट आया है कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की? तो दयानंद सरस्वती जी का नाम आता है। सत्यार्थ प्रकाश की रचना दयानंद सरस्वती जी के द्वारा किया गया। अगला जो है कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो दयानंद सरस्वती जी के द्वारा दिया गया है। सरस्वती वही कह सकते हैं, दयानंद सरस्वती। रामकृष्ण रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ छियानवे से अठारह सौ संतानवे में हुआ था। कौन सा शहर में? तो बेलूर, जो एक कलकत्ता में है, एक शहर मतलब जिला है जो भी हो, बेलूर, यह जो है कलकत्ता में है। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ छियानवे से संतानवे में हुआ था। अब रहा बात की रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आप लोग को जरूर याद करना होगा, स्वामी विवेकानंद जी का नाम आता है और रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा किया गया था। अगला जो पॉइंट है कि अलीगढ़ आंदोलन किसने चलाया था? तो सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान के द्वारा अलीगढ़ आंदोलन को चलाया गया था। ओके, आगे देखते हैं प्रश्न अगला आते हैं। अगला जो यहाँ पे कह रहे पॉइंट कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की नींव किसने डाली? तो सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की नींव डाले थे। अगला जो पॉइंट है कि जुआ बंगला आंदोलन के नेता कौन थे? तो Henry Vivian Derozio, Henry Vivian Derozio. जुआ बांग्ला आंदोलन के नेता कौन थे? तो हेनरी विवियन डेरोजियो। ओके, अगला जो पॉइंट है कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने किया था? सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले के द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना किया गया था। अगला जो पॉइंट कह रहा है कि किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत से बाहर हुई थी, वह कौन से धर्म सुधारक थे जिसकी मृत्यु भारत से बाहर हुई थी? तो उनका नाम है राजा राम मोहन राय। आगे देखते हैं कि बहावी, बहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ पे था? तो पटना शहर में था। बहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ पे था? तो पटना शहर में था। अगला जो है कि भारत में दास प्रथा को कब अवैध घोषित किया गया? भारत में दास प्रथा को कब अवैध घोषित किया गया? तो 1843 ईस्वी में दास प्रथा को भारत में अवैध घोषित किया गया था।
आगे जो पॉइंट कर रहा है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा की व्यवस्था किसके द्वारा की गई थी? भारत में अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था किसके द्वारा किया गया था? विलियम बैटिक के द्वारा। विलियम बैटिक के द्वारा भारत में अंग्रेजी शिक्षा की व्यवस्था किया गया था। अगला जो पॉइंट है कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह कथन किसका है? वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह कथन किसका है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती का यह कथन है, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है। अगला जो पॉइंट है कि महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? सुकरात तो महादेव गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। आगे देखते हैं पॉइंट पे। अगला जो यहाँ पे पॉइंट कर रहा है कि विवेकानंद किस स्थान पर विश्व धर्म सम्मेलन में प्रसिद्ध हुए थे? तो शिकागो शहर जो है वहां पे विवेकानंद जो है विश्व धर्म सम्मेलन में बहुत प्रसिद्ध हुए थे। अगला जो प्रश्न है कि संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? तो संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। अगला जो प्रश्न है कि तत्व रंजनी सभा, तत्व बोधनी सभा और तत्व बोधनी पत्रिका तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। तत्व रंजनी, तत्व बोधनी सभा, तत्व बोधनी पत्रिका इस किससे संबंधित है? ये देवेंद्र नाथ टैगोर से संबंधित है। इस बात को जरूर आप लोग याद कीजिएगा। तत्व रंजनी सभा, तत्व बोधनी सभा, तत्व बोधनी पत्रिका तीनों किससे संबंधित है? तो देवेंद्र नाथ टैगोर से संबंधित है। अगला जो पॉइंट है कि प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुआ था? तो केशव चंद्र सेन, केशव चंद्र सेन जो थे इनकी प्रेरणा से प्रार्थना समाज की स्थापना हुआ था। अगला जो प्रश्न है कि बामा बोधनी पत्रिका महिलाओं के लिए किसने निकाली? बामा बोधनी पत्रिका जो है यह महिलाओं के लिए किसने निकाली? तो यहाँ पर भी केशव चंद्र जी का नाम आता है। बामा बोधनी पत्रिका महिलाओं के लिए केशव चंद्र जी के द्वारा निकाला गया था। अगला जो पॉइंट करे कि सरदा मणि कौन थी? सरदा मणि कौन थी? तो रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। सरदा मणि कौन थी? तो रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। कूका आंदोलन किसने चलवाया था? तो गुरु राम सिंह ने चलवाया था। कूका आंदोलन गुरु राम सिंह ने चलवाया था। अगला जो पॉइंट है कि 1956 ईस्वी में कौन सा धार्मिक कानून पारित हुआ था? तो धार्मिक आयोक्ता कानून पारित हुआ था। धार्मिक आयोक्ता कानून पारित हुआ था। अगला जो पॉइंट है कि महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख, गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहा जाता है। आगे देखते हैं प्रश्न।
अगला जो है पॉइंट की ब्रह्मा समाज किस सिद्धांत पर आधारित हो? तो एकसरवाद जो सिद्धांत है इस पर जो है ब्रह्मा सिद्धांत आधारित है। अगला जो पॉइंट है कि देव समाज की स्थापना किसने की थी? देव समाज की स्थापना किसने की थी? तो शिव नारायण अग्निहोत्री, शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा देव समाज की स्थापना किया गया था। अगला जो पॉइंट है कि राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो शिव शिवदयाल साहब, शिवदयाल जो साहब, साहब थे वह राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे। अगला पॉइंट है कि फेबी, फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक कौन था? फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक कौन था? एनी बेसेंट। अगला जो पॉइंट है कि बीसवीं सदी के आरंभिक दशक में आरंभ होने वाला आंदोलन कौन सा था? तो वह आंदोलन जो था अहरार था। वह कौन सा आंदोलन था? तो अहरार आंदोलन था। आगे देखते हैं पॉइंट पे अगला पॉइंट कि भारत समाज सेवक की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी? भारत सेवक समाज, देखिए यहाँ पे पूछा गया भारत सेवक समाज, तो 1905 ईस्वी में इसकी स्थापना किया गया था गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। भारत में जो समाज सेवक की स्थापना 1905 में किया गया था गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। अगला देखते हैं प्रश्न। अगला जो प्रश्न करे कि सिख गुरुद्वारा अधिनियम कब पारित हुआ था? सिख गुरुद्वारा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 1925 में पारित हुआ था। अगला जो पॉइंट है कि रामकृष्ण परमहंस का मूल क्या नाम था? तो गदाधर चट्टोपाध्याय। रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम क्या था? गदाधर चट्टोपाध्याय। अगला जो पॉइंट है कि डॉक्टर एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष कब बनी थी? तो 1917 में एनी बेसेंट जो थी वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली अध्यक्ष बनी थी। अगला देखते हैं अगला प्रश्न पे। अगला जो प्रश्न करे कि शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने कब भाग लिया था? शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने कब भाग लिया था? तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भाग लिए थे। अगला जो पॉइंट है कि वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो वेदांत कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था। अगला पॉइंट है कि राजा राम मोहन राय को किसके युग दूत कहा जाता है? किस, माफ कीजिएगा, किसने युग दूत कहा है? राजा राम मोहन राय को किसने युगदूत कहा है? तो सुभाष चंद्र बोस ने राजा राम मोहन राय को युगदूत कहा है। आगे देखते हैं प्रश्न पे। देखिए अब यहाँ पे दूसरा प्रश्न स्टार्ट हुआ। ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए छांट के लाए हैं। तो यहाँ पे भी प्रश्न है कि प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित सबसे टॉप महत्वपूर्ण प्रश्न है, महत्वपूर्ण राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, हम इसके लिए प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, शहीद दिवस 30 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च। ये जितने सारे टॉपिक लिए हैं अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च, जल दिवस होता है विश्व जल दिवस 22 मार्च, विश्व टब दिवस 24 मार्च, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, विश्व श्रमिक दिवस 1 मई, रेड क्रॉस दिवस 8 मई, एगो नर्स दिवस आता है विश्व नर्स दिवस 12 मई, विश्व नर्स दिवस 12 मई, विश्व दूरसंचार दिवस 17 मई, विश्व तंबाकू रोधी दिवस इक्कीस इकतीस मई, तंबाकू रोधी दिवस 31 मई, पर्यावरण दिवस 5 जून, रक्तदान दिवस 15 जून, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, विश्व स्थाप स्तनपान दिवस 1 अगस्त, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त, राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त, शिक्षक दिवस 5 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 सितंबर और हिंदी दिवस 14 सितंबर। ओके, आगे देखते हैं ओजोन परत रक्षण दिवस 16 सितंबर, विश्व पर्यटन दिवस 29 सितंबर। बहुत अच्छे से आप लोग को समझ में आ रहा होगा और आप लोग आंखें बंद कर कर सुनिएगा तो आप लोग को कंठस्थ याद हो जाएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय वृद्धा जन दिवस 1 अक्टूबर, विश्व वन्य प्राणी दिवस 6 अक्टूबर, वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर, विश्व डाक दिवस 9 अक्टूबर, विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर, संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर और बाल दिवस आता है 14 नवंबर। बाल दिवस होगा 14 नवंबर। विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर, विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर, नौसेना दिवस 4 दिसंबर, बहुत इंपॉर्टेंट है नौसेना दिवस। नागरिक सुरक्षा दिवस 6 दिसंबर, झंडा दिवस 7 दिसंबर, यह भी इंपॉर्टेंट है दोनों। नागरिक सुरक्षा दिवस 6 दिसंबर, झंडा दिवस 7 दिसंबर, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। किसान दिवस 23 दिसंबर को मनाया जाता है। किसान दिवस 23 दिसंबर, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर, किसान दिवस 23 दिसंबर, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर। अगर देखिए हम लोग का जो टॉपिक है प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय और उपनाम, प्रमुख प्रमुख व्यक्तियों के लोकप्रिय एवं उपनाम।
तो सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो खान अब्दुल गफार खान को कहा जाता है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को कहा जाता है। बापू महात्मा गांधी को कहा जाता है। वयोवृद्ध पुरुष दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। दादा भाई नौरोजी वयोवृद्ध पुरुष। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है। आगे पंजाब केसरी लाला लाजपत राय, आंध्र केसरी टी प्रकाशम, शेरे कश्मीर शेख अब्दुल्ला, बंगबंधु शेख मुजी, मुजीबुर रहमान, देशबंधु चितरंजन दास। देशबंधु किसे कहा जाता है? तो चितरंजन दास को कहा जाता है। दीनबंधु वो देशबंधु था चितरंजन दास। यहाँ पे आ गया दीनबंधु सी एफ एडडूज को कहा जाता है। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, राजाजी चक्रवर्ती राजगोपाल चारी। आगे देख सक, आगे देख सकते हैं अक, अंकल हो ही चिन मिन, मैंने man of destiny Napoleon Bonaparte, Deshratna Rajendra Prasad, Netaji Subhash Chandra Bose, चाचा जवाहरलाल नेहरू, युवा तर्क श्री चंद्रशेखर, शहीद ए आजम भगत सिंह, भारत कोकिला सरोजनी नायडू, भारत कोकिला सरोजनी नायडू, स्वर कोकिला लता मंगेशकर, भारत कोकिला सरोजनी नायडू, स्वर कोकिला लता मंगेशकर, उड़न परी पीटी उषा, विश्व कवि रविंद्रनाथ ठाकुर। और आगे देखिए कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर, सरदार वल्लभ भाई पटेल, हॉकी का जादूगर मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है और फ्यूहरर यह एडोल्फ हिटलर को उपनाम है, फ्यूहरर फ्यूहरर एडोल्फ हिटलर। आगे देख लीजिए भारत का शेक्सपियर महाकवि तुलसीदास, लिटिल कापुरल नेपोलियन बोनापार्ट और black Gandhi Martin Luther King, बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लैक गांधी जो है मार्टिन लूथर किंग। आगे देख सकते हैं अगला जो हम लोग का प्रश्नोत्तरी है लोकसभा से संबंधित है, सामान्य प्रश्नोत्तरी है। कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में हुई? तो चौदहवीं जो है या चौदहवीं जो चुनाव हुआ था वह लोकसभा के चार चरणों में हुआ था। आगे आगे जो पॉइंट करे कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, तो 25 वर्ष होनी चाहिए। अगला पॉइंट करे कि कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है, तो उत्तर प्रदेश जो राज्य है यह अपना प्रतिनिधि जो है वह लोकसभा में अधिक भेजता है। अगला जो पॉइंट करे कि उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र कौन सा रहा है, तो महाराष्ट्र जो शहर है वह उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र राज्य रहा है। अगला पॉइंट करे कि किस राज्य में लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है, तो ये आप लोगों को जरूर याद होगा नागालैंड, सिक्किम और मिजोरम, ये तीनों जो शहर है इसमें लोकसभा के सदस्यों की संख्या बहुत कम है।
अगला जो पॉइंट करे कि लोकसभा का नेता किसे कहा जाता है, तो प्रधानमंत्री को कहा जाता है। लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री। लोकसभा का नेता कौन होता है, तो लोकसभा के अध्यक्ष होता है। लोकसभा का नेता कौन होता है, तो प्रधानमंत्री भी होता है और उसके अध्यक्ष भी होते हैं। अगला पॉइंट करें कि भूतपूर्व सांसद सदस्यों को पेंशन कब, पेंशन व्यवस्था कब लागू की गई? भूतपूर्व सांसद सदस्यों को पेंशन जो व्यवस्था है कब लागू की गई, तो 1976 में इसको लागू किया गया था। अगला जो पॉइंट करें कि लोकसभा में कम से कम कितना शस्त्र जरूरी होता है, तो वर्ष में दो बार अगर शस्त्र रखा जाता है लोकसभा में तो यह बहुत जरूरी है। अगला पॉइंट करें कि लोकसभा को कौन भंग कर सकता है, तो राष्ट्रपति जो है ये प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा को भंग कर सकते हैं। प्रधानमंत्री की सलाह अगर मिलता है राष्ट्रपति जी को तो वह राष्ट्रपति तुरंत जाकर वहां पे लोकसभा को भंग कर सकते हैं। वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है, तो वित्तीय बिल लोकसभा में पास हो सकता है। अगला देखते हैं पॉइंट। अगला पॉइंट करें कि अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है, तो लोकसभा में जो है अविश्वास प्रस्ताव को लाया जाता है। अगला करें कि बजट किसके द्वारा पारित किया जाता है, तो लोकसभा के द्वारा जो है बजट को पारित किया जाता है। याद कीजिएगा, बजट पारित किससे होता है, तो लोकसभा के द्वारा होता है। अगला पॉइंट करें कि लोकसभा के सदस्यों की नियोग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है, तो लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं वह निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय अच्छे तरीका से करते हैं। अगला पॉइंट कर है कि अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं, तो प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। ऐसे जरूर याद कीजिएगा। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं, तो प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। और यहाँ पे आ गया कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करता है। प्रो माफ कीजिएगा साथियों, यहाँ पे प्रोमेट स्पीकर दिया, यहाँ पे प्रोटेम दिया गया, प्रोमेट स्पीकर कर लीजिएगा। प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करता है। आगे देखते हैं प्रश्न को। अगला प्रश्न करें कि कितने दिन तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्यों की सदस्यता समाप्त हो जाती है, तो दो माह तक रहने पर वहां से उस सदस्य की लोकसभा की सदस्यता को समाप्त कर दिया जाता है। अगला पॉइंट करें कि किस विधेयक को केवल लोकसभा ही पारित कर सकती है, केवल विधेयक जो होगा वित्त विधेयक को केवल लोकसभा ही पारित कर सकती है। अगला पॉइंट कर है कि मंत्री मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। अगला कह रहा है कि किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है, तो आपातकाल की जब स्थिति होता है तब वहां पे जो संसद होता है वह लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकता है। अगला पॉइंट जो कह रहा है महत्वपूर्ण कि संसद एक बार में लोकसभा के कार्यकाल में कितने समय के लिए वृद्धि कर सकता है, तो एक वर्ष के लिए जो है संसद लोकसभा के कार्यालय में माफ कीजिए, कार्यकाल में वृद्धि कर सकता है, समय में केवल वृद्धि कर सकता है एक वर्ष में। अगला कह रहा है कि किस वर्ष लोकसभा का कार्यकाल एक एक करके दो बार बढ़ाया गया है? तो 1976 ईस्वी में लोकसभा का जो कार्यकाल है वह एक एक करके दो बार बढ़ाया गया है। आगे पॉइंट करें कि राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का क्या अर्थ है? तो प्रश्नोत्तर सत्र जो होता है इसका जो मुख्य अर्थ है प्रश्नोत्तर सत्र है। अगला कह रहे कि यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य है तो क्या वह लोकसभा में अपना वक्तव्य दे सकता है? तो जी हाँ, वह अपना वक्तव्य जो है लोकसभा में बिल्कुल दे सकता है। अगला कह रहे हैं कि लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन कराता है? तो लोकसभा के जितने सारे सदस्य होते हैं वह लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव कराते हैं। आगे कह रहे हैं कि लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? तो राष्ट्रपति जो होते हैं वह लोकसभा के अस्थायी सदस्यों, अस्थायी अध्यक्ष को चुनते हैं। अगला कह रहे हैं कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो लोकसभा के उपाध्यक्ष जो होते हैं उसको लोकसभा अध्यक्ष जो होता है अपना त्याग पत्र देता है। अगला कह रहा है कि निर्णायक मत देने का अधिकार किसको है? तो केवल लोकसभा के अध्यक्ष को ही निर्णायक मत देने का पूर्ण रूप से अधिकार है। आगे देखिए प्रश्न, अगला जो प्रश्न करे कि लोकसभा का सचिवालय किससे नियंत्रित होता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा लोकसभा का सचिवालय नियंत्रित होता है। आगे कह रहे हैं कि भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो जीबी मावलंकर जो थे यह भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष माने जाते हैं। आगे कह रहे हैं कि भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष जो होते हैं वह भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन करते हैं। अगला पॉइंट करें कि लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष उसको प्रमाणित करता है। अगला कह रहा है पॉइंट, किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? तो नियम समिति के जो पदेन अध्यक्ष होता है वह लोकसभा अध्यक्ष होता है। अगला पॉइंट करें कि लोकसभा महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकसभा स्पीकर जो होता है वह लोकसभा महासचिव की नियुक्ति करता है। आगे देखते हैं प्रश्न। अगला कह रहा है कि कोई स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, तो के एस हेगड़े के द्वारा जो है ये अविश्वास प्रस्ताव को लाया गया है। तो साथियों आज की क्लास में हम लोग इतने ही प्रश्नों को लिए थे।
आप सभी साथियों को ये क्लास कैसा लगा आप लोग जरूर कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस चैनल पर आप लोग जरूर जुड़िएगा और आपको बहुत अच्छे तरह के कंटेंट इस चैनल पर मिलेंगे जो एग्जाम के पर्पज से ही लाते हैं और यहाँ से हम सोचते हैं कि कंटेंट जो है अक्सर एग्जाम में यहाँ से आ जाए। तो आज की क्लास हम लोग यहीं पर रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।